The Live TV, सच सबसे आगे।
दोस्तों, जब से इंडिया गठबंधन हुआ है I N D I A विपक्षी दलों की जो एकता देखने को मिली है, तब से बीजेपी के बारे में कहा जा रहा है कि उसकी पैरों के नीचे से ज़मीन सरक गई है। बीजेपी के नेता कई ऐसे हैं जो बौखलाहट से भरे बयान देते दिखते हैं। कई बीजेपी के दिग्गज चेहरे ऐसे हैं जिनके चेहरे के ऊपर डर साफ दिखता है और कहीं ना कहीं उन, उन्हें चिंता है कि ये जो इंडिया गठबंधन हुआ है वो बीजेपी के लिए बहुत ही घातक साबित होने वाला है और 2024 का लोकसभा चुनाव बीजेपी के लिए खतरे से खाली नहीं है। जैसे जैसे दिन बढ़ रहे हैं वैसे वैसे ही बीजेपी की मुश्किलें हर दिन के साथ बढ़ती जा रही हैं। ऐसे में एक बड़ा दावा कुछ नेताओं ने और कुछ मीडिया हाउसेज ने किया है कि बीजेपी चुनाव जो लोकसभा के हैं उन्हें पीछे ला सकती है और पाँच राज्यों के होने वाले चुनाव मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान और साथ में मिजोरम और तेलंगाना इनके साथ करा सकती है। आज तक ने यह दावा किया है सूत्रों के हवाले से। आज तक ने लिखा है, संसद ने विशेष सत्र के दौरान एक देश एक चुनाव का बिल ला सकती है सरकार, ये सूत्र कह रहे हैं। एक देश एक चुनाव का मतलब है कि सिंगल चुनाव हो पूरे देश में एक ही वक्त में हर राज्य, हर जो संसद के चुनाव हैं वो तमाम चुनाव, ताकि एक ही बार में बीजेपी के पास वैसे भी राज्यसभा में सीटें कम हो गई हैं, ज़्यादातर राज्य बीजेपी के हाथ से निकल गए हैं। ऐसे में बीजेपी की अगर चाहत यह है कि वो हर राज्य के चुनाव एक साथ करा ले तो जितनी बनी बनाई सरकारें हैं वो डिसॉल्व हो जाएँगी और दोबारा फिर सब ज़ीरो पे आ जाएँगे और एक बार एक मौका बीजेपी को मिल जाएगा। ये बहुत सारी कयास लगाने का काम किया जा रहा है। न्यूज़ 24 ने लिखा है कि संसद के विशेष सत्र में केंद्र सरकार ला सकती है एक देश एक चुनाव बिल। सूत्र 18 सितंबर से बुलाया गया है संसद का विशेष सत्र और उसकी जो आहट है वो इसमें भी देखने को मिलती है कि एक तो बीजेपी के जो नेता हैं वो बड़े एक्टिव दिख रहे हैं, अलग-अलग जगह पे तैयारी उनकी लोकसभा की दिख रही है और चिंतित वो लोकसभा को लेके ज़्यादा हैं। ज़्यादातर पॉलिटिकल पंडित जो हैं वो यही कह रहे हैं, ना कि विधानसभा चुनाव को लेकर। इसीलिए दो सौ रुपये एलपीजी पे कम भी कर दिया गया है। आज तक ने लिखा है कि रक्षाबंधन से पहले मोदी सरकार का जनता को तोहफा, दो सौ रुपये सस्ता हुआ घरेलू एलपीजी सिलेंडर। वो बात अलग है कि सुना है पैंसठ सत्तर पैसे जो हैं पेट्रोल ने बढ़ा दिए गए हैं। अब कवर कैसे किया जा रहा है ये आपके सामने है, लेकिन दावा बड़ा महत्वपूर्ण है, बहुत गंभीर है और उसे गंभीरता से लिया जाना भी चाहिए। जो लॉजिक मैंने दिया वो आपने सुन ही लिया, लेकिन उसके साथ इसके दो दिन पहले ममता बनर्जी ने भी दावा किया था कि बीजेपी लोकसभा चुनाव प्रीपोन करने जा रही है। ये साफ दिखता है क्योंकि जनसत्ता ने लिखा था कि बीजेपी ने बुक करा लिए हैं सारे हेलीकॉप्टर, जल्द हो सकता है चुनाव, बोली ममता बनर्जी, ऐसे रिएक्ट कर रहे हैं लोग। तब लोगों ने उनका मजाक उड़ाया था, उपहास का विषय बनाया था, लेकिन उसके बाद अब आज तक न्यूज़ 24 सबने दावा किया है ममता बनर्जी के इस बयान के बाद, तीन दिन के बाद ही, कि बीजेपी जो विशेष सत्र बुला रही है सितंबर के आखिरी हफ्तों के अंदर, उसमें एक देश एक चुनाव का बिल ला सकती है और इससे लोकसभा चुनाव प्रीपोन हो सकते हैं, जिससे फ़ायदा बीजेपी को ये होता है कि विपक्षी दलों के पास जो राज्य हैं वहाँ की सरकारें भी डिसॉल्व होंगी, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है, और दोबारा चुनावी मैदान में जाएँगे और एक ही बार में जो पूरा का पूरा गुस्सा है उसको शांत करने की कोशिश बीजेपी कर सकती है। ममता बनर्जी ने तो ये दावा किया ही था, साथ में और बड़े नेताओं ने भी और दूसरे राजनीतिक दल के नेताओं ने भी ये दावा किया था और ये कई लोग दावा करते आए हैं, क्योंकि लोग मानते हैं कि बीजेपी के लिए जब जब मुसीबत आती है तो बीजेपी इस तरह की कोई चाल चल सकती है। अटल जी की सरकार थी, अटल जी की सरकार में एडवाइज़र्स जो थे उनको लगता था कि एनडीए के लिए ये बड़ा अच्छा मोमेंटम चल रहा है, चुनाव में छः महीने बचे हैं, लिहाजा चुनाव को छः महीने पहले करा लिया जाए। अटल जी ने चुनाव को छः महीने पहले कराया था और उसके बाद कहा जाता है कि अटल जी की सरकार गिर गई थी। अब वही परिस्थितियाँ दोबारा बन रही हैं, कहीं ना कहीं वही एडवाइज़र्स बैठे हैं या उनकी तरह के दूसरे एडवाइज़र्स बैठे हैं जो शायद मोदी सरकार को ये बता रहे होंगे कि हमारी सरकार हर रोज़ नया खतरा मोल ले रही है, जनता का गुस्सा हर रोज़ बढ़ता जा रहा है, इंडिया गठबंधन सामने से जिस तरह से राजनीतिक मुकाबले में खड़ा हुआ है वो भी एक गंभीर विषय बन चुका है। तो क्यों ना किसी ने राय दी हो कि हम चुनाव को प्रीपोन कर लें जिससे कि विपक्षी दलों को तैयारी करने का मौका कम मिले। ये कुछ है जो भी है। एनडीटीवी ने लिखा था कि भाजपा दिसंबर में करा सकती है लोकसभा चुनाव, प्रचार के लिए सभी हेलीकॉप्टर बुक किए, दावा है ममता बनर्जी का। शरद पवार जी का परिवार राजनीतिक तौर के ऊपर बहुत ही इंटेलेक्ट माना जाता है, बहुत समझदार माना जाता है। उन्हीं के पोते और विधायक रोहित पवार ने भी कुछ दिन पहले यही दावा किया था महाराष्ट्र में। इसको लिखा था अखबार ने कि दिसंबर 2023 में हो सकते हैं लोकसभा चुनाव, शरद पवार के पोते ने किया बड़ा दावा। रोहित पवार विधायक भी हैं महाराष्ट्र में और शरद पवार जी के परिवार से आने वाले एक युवा चेहरे भी हैं। जहाँ तक मेरी जानकारी है एनसीपी की युवा इकाई भी इनके नेतृत्व में काम कर चुकी है। इन्होंने ये दावा किया था आज से लगभग लगभग दो महीने पहले या डेढ़ महीने पहले कि दिसंबर 2023 में ही हो सकते हैं लोकसभा चुनाव। तो ये भी एक चीज़ थी और उसके बाद से ही इंडिया गठबंधन बनना भी शुरू हुआ और बीजेपी की चिंता बढ़नी भी शुरू हुई। मोदी जी ने एनडीए के तमाम घटक दलों को मीटिंग में बुला भी लिया, भले ही उनके पास एक भी विधायक एक भी सांसद ना हो, कितनी ही कमज़ोरी हो, जिस तरह से बीजेपी के तमाम दिग्गज नेता वो अपने मंत्री पद के काम छोड़ के बीजेपी के संगठन के कामों में लगे हुए हैं, जैसे मणिपुर को छोड़ के अमित शाह जी मध्य प्रदेश राजस्थान में लगे हैं, वो भी साफ दिख रहा है कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ शायद चिंता बढ़ा रहा है बीजेपी का। इंडिया गठबंधन की मीटिंग थी कल मुंबई में, वहाँ से भी यही खबर आई, आज तक ने छापा कि इंडिया गठबंधन को समय से पहले लोकसभा चुनाव होने की आशंका, मीटिंग के पहले दिन बनी ये रणनीति।
तो आगे लिखा था कि इंडिया गठबंधन का मानना है कि बीजेपी फ़िलहाल जल्दबाजी में है और कुछ कभी चुनाव, कभी भी चुनाव की घोषणा कर सकती है, इसलिए समन्वय समिति और अन्य ग्रुप बनाने की ज़रूरत है। एक बार ये हो जाने के बाद वह सीट बंटवारे पर चर्चा के लिए आगे बढ़ सकते हैं। तो तैयारियां सब तरफ से हो रही हैं। कहीं ना कहीं ये दावा किया जा रहा है कई सूत्रों से कि बीजेपी और आगे सरकार ले जाने के मूड में नहीं है, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं लगता है कि हर दिन जनता का गुस्सा बढ़ता है और हर दिन उसकी सरकार नाकाम होती दिख रही है। नाकामी बढ़ती जाएगी जैसे जैसे दिन बढ़ते जाएंगे और परेशानी बीजेपी के लिए खड़ी होती जाएगी। पिछले छः महीने में जितनी मुसीबत बीजेपी के लिए बढ़ी है, जितनी इमेज बीजेपी की ख़राब हुई है, चाहे हिमाचल की हार हो, चाहे कर्नाटक की बहुत ही बुरी तरह वाली हार हो, उससे बीजेपी कहीं ना कहीं जल्दबाजी में तो दिख रही है। और बौखलाहट हो या डर हो, वो सब कुछ आपको सामने दिख सकता है। तो ऐसी परिस्थितियों में अगर लोकसभा का चुनाव पीछे आता है और वन, एक तो यह है कि सिर्फ लोकसभा को प्रीपोन करें, एक चांस जो बनता है उसमें ये पांच राज्य होंगे और लोकसभा होगा। लेकिन एक और जो मेरे दिल में ख्याल आता है, जो मुझे समझ में आता है मेरे जहन से, जो ये कहा गया है आज तक की तरफ से, जो ममता बनर्जी का दावा है वो छः महीने प्रीपोन का दावा है, तो ऐसे में सरकार डिसॉल्व कर सकती है बीजेपी और चुनाव मैदान में जा सकती है, तो लोकसभा और पांच राज्य। लेकिन जो आज तक ने दावा किया, न्यूज़ ट्वेंटी फोर ने दावा किया सूत्रों के हवाले से कि वन नेशन वन इलेक्शन का बिल ला सकती है बीजेपी स्पेशल सेशन में, तो ऐसी परिस्थिति में तो फिर सारे राज्य ही चुनाव मैदान में चले जाएंगे और पूरे देश की हर सरकार डिसॉल्व हो जाएगी। तो ये चीज़ देखना दिलचस्प है कि आने वाले समय में क्या होता है, लेकिन डर भाजपा का बहुत ज़्यादा सार्वजनिक मंचों पर देखने को मिल रहा है। इस वीडियो को आगे बढ़ाइएगा, लोगों को जागरूक कर सकते हैं, कीजिएगा ज़रूर। व्हाट्सएप ग्रुप्स होंगे उनमें शेयर कीजिएगा, Live Tv को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। जय हिंद, जय भारत।
The Live Tv, सच सबसे आगे।